हाई फ्रेंड्स मिक्स एरोमेटिक चैनल पर आप सभी को सागत और मैं हूँ सेप शुविंदू मैं आज बनाने जा रहा हूँ मिक्स बेजिटेबल वह भी बिलकुल रेस्टोरेंट स्टाइल और रेस्टोरेंट का इसाथ फिर चलिए उनके लिए तैयारी करते और मैं एक बा नो काट लिए हूँ और थोड़ा सा गाज रकेवं याओ फिर्य द्लाब करेंट स्टूरेंत ओदिके काक्सिक लिए यहाँ जिनजर लियाओ और थे खाल आप आप उन्यंव जादा रखाऊ और यह टोमेटो बड़ा बड़ा करने काट लियाओ और थोड़ा सा गाली काले प ब्लेष क्रे делает थूडशा ध leash रहा यह सारे सरे देगे मयट टॉमेटो ग्रेवी बना लेवा नो यह सब से पहले में डॉमेटोग वी को बना लेता हूं उसके लिए मैं थूड़ा लोसुन है उसको भी मैं डाल दे रहा हूँ और डालने का बाद मैं थोड़ा सा इसको फ्राइब कर ले रहा हूँ कर दो आप में इसमें कर दो आओं काजु को काजु को तो फ्राओं कर ले रहूं और इसका साथ में आड़ कर दे नाँ जो फ्रेस क्रीन छिली थोड़ा स्पाआशी के लिए इस में इसको खेलुंब देख environmental और इसको जस्ट थोड़ा सा नरम कर लोगा अमस्व यह दिखिए नरम होगे अब मैं इसको पीस लोगा और पीस्टे पीस्टे तो तो इधर मैं जो सब्जी कटके रखाऊं उसको मैं फ्राइड कर ले रहा हूं यह सारी सब्जी को मैं डाल दिया हूं और इसको 25% इसमें पका लोगा और बाकी पकाऊंगा क्रेवी के साथ यह दिखिए मैरा पग्या 25% अब मैं इसको निकाल ले रहा हूं और निकल के एक बॉल मैं रखके फिर यह सी कड़ाई पर मिक्स बेजटेबल बना लेता हूं यह मिक्स बेजटेबल के लिए थोड़ा सा ओयल ले रहा हूं मैं और उसका साथ एक ड्राइचिली और एक बेलिज डाल दिया हूं और थोड़ा सा आखा जीरा डाल दे रहा हूं इसको हलका सा फ्राइ कर ले रहा हूं और आप मैं इसमें चॉप ओनियन को डाल दे रहा हूं और यह चॉप ओनियन को पकाने के लिए थोड़ा सा मैं नमक अड़ कर दे रहा हूं और इसको पूंते रहा हूंगा तब तक जब तक ना हलका ब्राउंड हो जाए यह देखिए म मेरा हलका ब्राउंड हो गया है ओनियन को भी पानी सूप गया है अब मैं इसमें एड़ कर दे रहा हूं थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर यह थोड़ा सा पाल्टा चला के और मैं थोड़ा सा कास्मेरी चिली पाउडर एड़ कर दे रहा हूं इसमें थोड़ा कर दे रहा हु कि अग्य tam कर कि हो इसको तो अच्छे से ने रहा हूँ और तब तक बोनूँ गां जब तक इसका ओलना बाहर आए सलाइक अधिके में बाहर ऑल एला ऑगा कि अब में यह समय फड़ चाना थोदा सक पानी औरडी मिक्सर जार कुद्ध के वही पानी मैं एड़ कर दे रहा हूँ और ग्रेवी को मैं अच्छे से मिक्स्ट कर ले रहा हूँ और यह अब मेरा फ्राइ किया हुआ वेजटेबल को ग्रेवी के साथ एड़ कर दे रहा हूँ कि देखें मेरा अड़ करके हो गया अब मैं यह ग्रेवी और विजटेबल को अच्छे से मिक्स्ट कर ले रहा हूं कि दिखें मिक्स्ट करके हो गया है अब मैं इसमें और थोड़ा पानी एक लिवी यह चाहते हो, तो पानी नढ़नने से भी चले जो गीुँगा तौर मैं कोवर लागे रहाओ और फात्स piace सी पका हूं या 5–7 में हो गया अब आbelsे हाटा दे रहाओ है अब मैं इसमे एड़ कर दे रहाओ थोड़ा सा बाटर यह बाटर एड़ करके होगे अब मैं इसमें एड़ करूंगा थोड़ा सा चीज अगर आप लोग का पास चीज होता है तो ज़रूर डालिए अगर नहीं होते तो ना डालने से भी प्रब्लम नहीं होगा है लेकिन चीज डाने से थोड़ा सा ग्रेवी यामी हो जाएगा अब मैं यह चीज को अच्छे से मिक्स्ट कर ले रहा हूँ ग्रेवी का शाथ अप मैं एड़ कर दे रहा हूँ इसमें थोड़ा सा फ्रेश क्रीम यह फ्रेस क्रीम एड़ करके हो गया है मेरा अब मैं इसमें थोड़ा साथ मिक्स कर ले रहा हूं अच्छे से बस मिक्स वेच मेरा रेडियो हो गया है यह अब लोग रोटी राइस नान कुल्चा लच्छा परड़ा किसी के साथ भी ले सकते हो और देखिये कितना यामी ग्रेवी बन गया मेरा विलकुल यामी है फिर फ्रेंट्स आप लोग को अगर यह रेसिपी पसंद आए तो घर पे ट्राइ जरूर कीजिए और ट्राइ करने के बाद आप लोग को कैसे वाना वो मुझे कॉमेंट करके जरूर बताई है फिर मिलेंगे फिर एक नया रेसिपी के साथ तब तब के लिए बाई बाई खुश रहें सुस्त रहें